हेलो बच्चों, good morning. Standard fourth, subject Hindi. बच्चों, आज के वीडियो में हम आपकी हिंदी किताब में पेज नंबर 80 पर एक कविता दी हुई है, उसका अभ्यास करेंगे। तो पेज नंबर 80 निकालिए। निकाला बच्चों? देखिए, यहाँ लेसन नंबर 11 में एक कविता दी है, जिसका नाम है आसमान में कितने तारे। यहाँ आसमान का मतलब होता है आकाश। क्या होता है? आकाश। यहाँ इस कविता में कवि अनवारे इस्लाम जी ने हमें तारों की अनोखी दुनिया की सैर कराने का प्रयत्न किया है। तो इस कविता को समझने से पहले हम यहाँ चिंतन मनन दिया है, वो देखेंगे। प्रकृति कितनी अनोखी है। तो अनोखी का मतलब होता है अलग। सुबह जिस आसमान में सूरज चमकता है, उसी आसमान में रात भर तारे टिमटिमाते हैं। यानी कि सुबह, यानी कि जब सवेरा होता है तो आसमान में क्या दिखाई देता है? सूरज। तो जब सवेरा होता है तब आसमान में सूरज निकलता है। तो वो जब रात होती है तब तक सूरज आसमान में दिखाई देता है। और उसी आसमान में जब रात हो जाती है तो रात भर क्या दिखाई देता है? तारे। तारे टिमटिमाते दिखाई देते हैं। तारे इतने की गिनती भी कम पड़ जाए। आसमान में कितने तारे होते हैं? अनगिनत। यानी कि हम उसे गिनते जाए तो उन गिनती भी कम पड़ जाती है, लेकिन तारे हम गिन नहीं पाते। अब हम यहाँ इस कविता में शब्दार्थ दिए हैं, वो समझेंगे। आसमान आसमान का मतलब होता है गगन, उसका मतलब गगन भी होता है और आकाश भी होता है। उसके बाद है पास पास का मतलब है नजदीक। गोरख धंधा गोरख धंधा का मतलब है उलझन। क्या है? उलझन। उसके बाद है जगमग जगमग का मतलब है चमक। बच्चों, ये सभी शब्दार्थ आपको हिंदी की नोटबुक में नए पेज पर पहले ये कविता का हेडिंग लगाना है, उसके बाद ये सभी शब्दार्थ आपको अच्छे हैंडराइटिंग निकालकर वन टाइम आपकी नोटबुक में लिखने है। अब हम कविता का सार समझेंगे।
आसमान में कितने तारे, क्या तुमको दिखते हैं सारे? किस किस का तुम नाम जानते, कौन है कितने पास तुम्हारे? आसमान में यानी कि आकाश में कितने तारे हैं, वो तुम सब तो तुमको वो सब तारे एक साथ दिखाई देते हैं? वैसा कवि ने हमें पूछा है। तो बच्चों, आसमान तो बहुत बड़ा विशाल है, विशाल है ना? और उस आसमान में बहुत सारे तारे भी हैं। कितने? असंख्य, कि जिनकी गिनती हम नहीं कर सकते। हम जिस जगह पर खड़े होते हैं, उस उस जगह से हम आसमान की ओर देखें तो सभी तारे हमें एक साथ नहीं दिखाई देते। तो क्या हमें सभी तारे एक साथ दिखाई देते हैं? नहीं देते ना। कुछ तारे हमें दिखाई देते हैं और कुछ तारे दिखाई नहीं देते, क्योंकि आसमान तो बहुत बड़ा विशाल है। हम एक जगह खड़े रहकर सारे तारों को एक साथ नहीं देख सकते। बच्चों, आसमान में की ओर हम देखते हैं तो कुछ तारे हमें ज्यादा चमकते हुए दिखाई देते हैं तो कुछ कम दिखाई देते हैं। तो कुछ तारे बड़े दिखाई देते हैं तो कुछ छोटे दिखाई देते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये आसमान में जो तारे हैं, कुछ धरती से उसका अंतर कम है, यानी कि धरती से वो नजदीक है। जो तारे ज्यादा चमकते हुए दिखाई देते हैं और ज्यादा बड़े दिखाई देते हैं, वो धरती से उसका अंतर कम है, इसलिए वो ज्यादा बड़े और चमकदार दिखाई देते हैं। और जो तारे बहुत छोटे और कम चमकदार दिखाई देते हैं, उसका अंतर हमारी धरती से बहुत दूर है, इसलिए वो छोटे और कम चमकदार दिखाई देते हैं। अब आगे देखेंगे, आसमान में कितने तारे, दिन में क्यों छिपते हैं तारे, रात में क्यों दिखते हैं तारे, क्या होता है यह गोरख धंधा, जगमग क्यों करते हैं तारे, दिन में क्यों छिपते हैं तारे। तो बच्चों, आसमान में ये तारे हैं, वो दिन में क्यों नहीं दिखाई देते? आप दिन में जब आसमान में देखते हैं तो तारे दिखाई देते हैं? नहीं दिखाई देते। दिन में आसमान में क्या दिखाई देता है? सूरज। सूरज दिखाई देता है ना? सूरज भी एक तारा ही है, लेकिन वो धरती से उसका अंतर कम है, इसलिए वो ज्यादा बड़ा और ज्यादा प्रकाशमान दिखाई देता है। जब सुबह होती है तो सूरज निकल आता है और सूरज की रोशनी बहुत ज्यादा होती है, इसीलिए वो चारों ओर उजाला फैला देता है। सवेरा होता है तब उजाला हो जाता है ना।
उसके कारण तारों की रोशनी कम होती है उसके मुकाबले, इसीलिए सूरज आने पर उजाला बढ़ जाता है, इसीलिए दिन में तारे दिखाई नहीं देते, यानी कि वो छुप जाते हैं। और धीरे धीरे करके सूरज जब ढलने लगता है और रात हो जाती है, तब वापस तारे आसमान में दिखाई देने लगते हैं, क्योंकि चारों ओर सूरज ढलने से क्या हो जाता है, अंधेरा हो जाता है, इसीलिए आसमान में फिर से तारे दिखाई देने लगते हैं। तो समझ में आ गया बच्चों कि दिन में तारे क्यों नहीं दिखाई देते और रात में वापस कैसे दिखने लगते हैं, समझ में आ गया ना? तो अब आगे हम देखेंगे, हर तारे की बात पुरानी, कुछ की लेकिन सही निशानी। तो हर तारे की बात पुरानी, तो यहाँ आसमान में जो तारे हैं उन तारों के अलग-अलग कहानी है, जैसे कि ध्रुव तारा, फिर सप्तऋषि तारा, गुरु का तारा, शुक्र का तारा, इन सब तारों के अलग-अलग नाम भी है। जैसे कि हमारे नाम रखे हैं ना हमारे मम्मी पापा ने, उसी प्रकार इस, इसमें से कुछ तारे ऐसे हैं जिनके नाम है, वो अपने नाम से जाने जाते हैं। इसमें से है एक तो ध्रुव तारा। तो ये ध्रुव तारा है जो आसमान की ओर हम देखते हैं ना, तो जो सबसे चमकदार तारा है ना, वो ध्रुव तारा है। ये वैज्ञानिक उसको ध्रुव तारा क्यों कहते हैं? क्योंकि उत्तरीय ध्रुव से वो हमेशा एक जगह चमकता दिखाई देता है, इसीलिए वैज्ञानिक उनको ध्रुव तारा के नाम से जानते हैं। लेकिन हमारी पुराणों में ध्रुव तारा के बारे में एक अलग ही कहानी प्रचलित है, जो मैं आपको आज सुनाती हूँ। उत्तानपाद नामक एक राजा था, उसकी दो पत्नियां थीं, सुनीति और सुरुचि। उसमें से सुनीति का पुत्र का नाम था ध्रुव और सुरुचि का पुत्र का नाम था उत्तम। राजा उत्तानपाद सुनीति से ज्यादा सुरुचि को ज्यादा पसंद करते थे और उसको अधिक प्रेम भी करते थे। एक बार सुनीति का पुत्र ध्रुव, ध्रुव अपने पिता उत्तानपाद के गोद में खेल रहा था, तभी सुरुचि उधर आ जाती है और ध्रुव को अपने पिता के गोद में खेलते हुए देखकर उसको ईर्ष्या आती है और वो उसको बहुत क्रोध भी आता है। वो अपने पुत्र उत्तम को लेकर उत्तानपाद के पास जाती है और ध्रुव को उनके गोद से नीचे उतार देती है और अपने बेटे को उनके गोद में बिठा देती है। और उसके कारण ध्रुव रोने लगता है और अपनी माता के पास चला जाता है। तब माता उसको, माता सुनीति थी ना, वो उनको समझाती है कि रोने से कुछ नहीं होगा, तुम्हें अपना हक खुद हासिल करना होगा। और इसी प्रकार ध्रुव ने सुना था कि तपश्चर्या करने से भगवान हमें फल देते हैं, तो वो जंगल में तपश्चर्या करने के लिए चला जाता है। तब वह कितने साल का था? पाँच साल का। फिर जंगल में वो विष्णु भगवान की तपश्चर्या करने लगता है। छह महीने तक वो तपश्चर्या करता है और उसके बाद भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और ध्रुव को दर्शन देते हैं और उसके साथ साथ वरदान भी देते हैं कि तुम्हें पिता का प्रेम तो मिलेगा ही, उसके साथ साथ तुम उत्तम शासक भी बनोगे। उसके बाद ध्रुव वापस महल में आ जाता है और छह साल, छह वर्ष की आयु में वो उसको राजा बना दिया जाता है और वो अपने जीवन काल में अच्छे राजा की तरह शासन करता है। और उसके बाद विष्णु भगवान ने उसको वरदान, दूसरा भी एक वरदान दिया था कि मृत्यु मृत्यु के पश्चात तुम हमारे लोक को प्राप्त करोगे। इसी के कारण वो मृत्यु के पश्चात एक तारा बन जाता है और उसी, उसको हम ध्रुव तारे के रूप में जानते हैं। उसके पीछे ये भी एक कहानी प्रचलित है। उसके बाद सप्तर्षि तारा, यानी कि हम आसमान में देखें तो सात तारे का समूह दिखाई दे। सप्तर्षि तारा कोई एक तारा नहीं है, लेकिन सात तारों का समूह है, जो उनको मिलाकर हम देखें तो एक बड़े भालू के आकार का आकार बनता है। और उनके नाम भी हमारे पुराणों में जो महान ऋषि बन गए उनके नाम से रखे गए हैं, जैसे कि वशिष्ठ ऋषि, विश्वामित्र ऋषि, कण्व ऋषि, भारद्वाज ऋषि, अत्रि ऋषि, वामदेव ऋषि और सैनक ऋषि। तो इन सब ऋषियों ने हमारे संसार में उन्होंने बहुत महान महान कार्य किए थे और अपना योगदान भी दिया था। तो उनके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए इन तारों के नाम इन ऋषियों के नाम से रखे गए हैं, इसीलिए उसको सप्तर्षि तारे भी कहते हैं। तो इन तारों के पीछे अलग अलग कहानियां भी है और उनकी अलग अलग निशानियां भी है। तो अब हम आगे देखेंगे, क्या देखा क्या जाना तुमने, बोलो इनकी राम कहानी, हर तारे की बात पुरानी। तो यहाँ कवि का नाम दिया हुआ है, देखा आपने, अनवारे इस्लाम। तो बच्चों, आपको इस कविता को समझकर क्या समझ में आया कि भगवान ने जब हमारी प्रकृति बनाई तो उसमें बहुत सुंदर सुंदर चीजें भी बनाई है, बनाई है ना।
तो हम ये तारे देखते हैं तो हमें उनको गिनने की इच्छा होती है, लेकिन हम उनको गिन नहीं पाते, क्योंकि आसमान में तो कितने तारे हैं? अनगिनत। कितने? अनगिनत। उनको गिनते गिनते हमारे अंक खत्म हो जाते, यानी कि गिनती खत्म हो जाती है, लेकिन तारे खत्म होने का नाम नहीं देते, लेते। तो अब हम दूसरे वीडियो में मिलेंगे। गुड बाय बच्चों।